नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव आपके लिए लेकर आया एक बार फिर से एक नई वीडियो। और दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आप satellite director ऐप्स का किस टाइप से यूज कर सकते हैं। अगर आप mobile से सिग्नल मिलाना चाहते हैं तो वहां पर आपको satellite director ऐप्स बहुत सारी मदद करता है। आप mobile से सिग्नल मिला सकते हैं, चाहे कोई भी dth यूज कर रहे हैं, dd free dish हो या फिर Tata Sky, Sun Direct, dish TV, कोई भी रिसीवर आप यूज कर रहे हो, टोटल में ये वर्क करता है। अब दोस्तों बहुत सारे लोग इसे यूज करना नहीं जानते, जिस कारण ये बहुत सारे लोग परेशान होते रहते हैं और वो सिग्नल नहीं मिला पाते हैं। तो आज मैं आपको बेसिक स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर बताऊंगा किस टाइप से आप इसे यूज कर सकते हैं और तुरंत ही आपके सिग्नल यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि आप कौन सा रिसीवर यूज कर रहे हैं, चाहे टाटा स्काई हो, dd free dish हो, सन डायरेक्ट हो, जो भी रिसीवर आप यूज कर रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें कि सर मैं ये रिसीवर यूज कर रहा हूँ, जिससे कि मैं आगे भी आपके लिए बहुत सारी नई नई वीडियो यहाँ पर लाता रहूँगा। तो ज़रूर कमेंट करें। तो सबसे पहले आपको, अगर आपके पास ये ऐप्स नहीं है तो आपको जाना है प्ले स्टोर पर। जैसे कि आपको पता होगा जो प्ले स्टोर रहती है उस पर जाना है, यहाँ पर सर्च करना है satellite director, ये ऐप्स आ जाएगा, इसे इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद इस टाइप से ये ओपन करना है इसे। सबसे पहले ओपन होने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आप सामने दिखाई देगा, जो कि आपके सामने है। आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या मांग रहा है, यूज your location, आपकी लोकेशन मांग गया। तो यहाँ पर यस या नो thank you, ये दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो यस पर क्लिक कर देना है। और आपकी वाइल यूजिंग एक्स जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है, तो आपकी लोकेशन यहाँ पर चालू कर देना। ओके, फिर दोबारा कर देना है, तो आपकी लोकेशन यहाँ पर चालू हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमारी लोकेशन चालू हो चुकी है। जैसी ही दोस्तों आपकी लोकेशन चालू हो जाती है तो ये हरे कलर में सारे सिग्नल दिखाने लगता है। अगर लोकेशन चालू नहीं होती है तो रेड कलर में दिखाएगा, अगर लोकेशन चालू हो चुकी है तो हरे कलर में दिखाने लगेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हरे कलर में दिख रहा है, टोटल मतलब हमारी लोकेशन यहाँ पर दिखा रहा है। अब दोस्तों इसके बाद आपको करना क्या है वो मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। तो यहाँ पर स्लाइड से ऐसे उंगली से इसे राइट साइड से यहाँ पर इसे स्लाइड करना है। अब दोस्तों आपको जानकारी दे दें, जितनी भी सैटेलाइट होती हैं आपके सामने देख सकते हैं, जितनी भी सैटेलाइट होती हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर आ चुकी है। अब जितनी भी सैटेलाइट होती हैं उनकी एक एंगल होता है, मतलब एक टाइप से लोकेशन होती है। इस एंगल के जरिए वो सिग्नल है वो खींचती है, मतलब सिग्नल लाती है, उसके बाद आपके रिसीवर में पहुंचाती हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे एंगल आपको दिख रहे होंगे। अब जो भी आप रिसीवर यूज कर रहे हैं, जैसे कि मान के चलो dd free dish का कर रहे हैं, टाटा स्काई कर रहे हैं, सन डायरेक्ट कर रहे हैं या फिर dish tv कर रहे हैं, जो भी आप रिसीवर यूज कर रहे हैं, सिंपल कुछ नहीं करना, आपको अपने होम स्क्रीन पर आ जाना है। अब आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे मैं क्रोम कर लेता हूँ। यहाँ पर जिस छतरी को आप यूज कर रहे हैं, जैसे मैं dd free dish कर रहा हूँ तो dd free dish angle लिख देता हूँ। आपको यहाँ पर dish tv कर रहे हैं तो dish tv एंगल लिख देना है। ऐसे करके जो भी छतरी आप यूज कर रहे हैं, जैसे देख सकते हैं dd free dish का एंगल कितना है, 93.5 ईस्ट।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइव दिखा दिया गूगल ने। इसी टाइप से आप अन्य किसी भी छतरी को यूज कर रहे हैं, चाहे dish tv कर रहे हैं, टाटा स्काई कर रहे हैं, उसका यहाँ पर लिख देंगे नाम और एंगल लिख देंगे साथ में, तो आपका वो एंगल यहाँ पर आ जाएगा। अब दोस्तों हमको यहाँ पर 93.5 ईस्ट लिखा आ रहा है, इसी को वहां पर देखना है। तो आपको इसी को इस ऐप जो हमने इंस्टॉल किया था उसमें यहाँ पर देखना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी लोकेशन अच्छे से मिल रही है। अब मैं स्लाइड करके यहाँ पर हमने क्या देखा था 93.5 मतलब 93.5 यहाँ पर आपको देखना है कहाँ पर है। तो आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही होगा ज़्यादातर। तो यहाँ पर देख सकते हैं सत्तर इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर ऐसे कर करके मतलब सेवेंटी थ्री फाइव यहाँ पर देख सकते हैं नाइन्टी पॉइंट थ्री फाइव। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइव में बता रहा हूँ आपको बिल्कुल सामने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 93.5 जी सेट फिफ्टीन, जी सेट फिफ्टीन लिखा आ रहा है। अब जो ही हमने वहां पर देखा था तो वहां पर भी क्या लिखा आ रहा था 93.5 ईस्ट और कौन सा जी सेट फिफ्टीन। तो हमारा एंगल यहाँ पर मिल चुका है। तो यहाँ पर एंगल मिल चुका है, मतलब देख सकते हैं अगर ये बैक हो जाता है, ये लोकेशन के ऊपर निर्भर करता है, तो आपको दोबारा यहाँ पर देख लेना। मैं आपको दिखाने के लिए बता रहा था जिससे कि आपको विश्वास रहे कि वाकई हम सही जा रहे हैं। तो यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है, जो सामने दिख रहा है टिक वाला ऑप्शन, इस पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोबारा यहाँ पर इसे स्लाइड कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्लाइड करोगे जैसे ही तो ये ऑटोमेटिक इसी एंगल पर सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ninety three point five six E G set fifteen ये इस पर सेट हो चुका है। अब जैसे इसी एंगल को देख सकते हैं, हम देखते हैं यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा एंगल है, ये हमारा एंगल है, देख सकते हैं सेंटर में ये गोल गोल है, ये आ गया ना, ये हमारा एंगल है। तो इसी एंगल पर अपनी छतरी को रखना है, इसी एंगल पर आपको अपनी छतरी है उसको रखना है, इधर उधर मत हिलाइए, इधर उधर आप देख सकते हैं ऐसा होगा तो गलत होगा। आपको इसी एंगल पर कैसे रखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैं सेंटर बटन यहाँ पर दबा के आपको मैं सबसे पहले प्ले स्टोर पर ही ले चलता हूँ, जहाँ से मैंने ऐप्स इंस्टॉल किया था, आप देख सकते हैं वहीं पर आपको बता देता हूँ। देख सकते हैं कैसे रखना है, इस टाइप से रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एल एन बी को उसी एंगल में देख सकते हैं, इसी टाइप से एंगल में यहाँ पर एल एन बी को रखना है। आप देख सकते हैं इस टाइप से यहाँ पर, तो आपके प्रॉपर सिग्नल यहाँ पर मिलने लगेंगे। तो इस टाइप से इसे यूज करते हैं, प्रॉपर यूज करते हैं। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो जैसे कि मैंने आपको बताया लाइव यहाँ पर इस टाइप से इस एंगल में रखोगे आप छतरी को, जो एंगल आपने चुना है छतरी के हिसाब से उसी एंगल में इसको यहाँ पर लगाना है। इसकी जो एल एन बी है बिल्कुल सीधी होनी चाहिए आपके यहाँ पर, बिल्कुल सीधा प्रॉपर एक लाइन में होना चाहिए, दोनों एक लाइन में होने चाहिए, तो आपके प्रॉपर सिग्नल मिल जाएंगे। अगर फिर भी कोई समस्या आ रही है, समझ में नहीं आ रही, तो मैंने एक वीडियो पहले से ही अपलोड करके रखी हुई मेरे चैनल पर, उसकी लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से भी देखकर उसे आप मिला सकते हैं। वो लाइव वीडियो है, वो बिल्कुल लाइव वीडियो है, टोटल मैंने लाइव बताया है, उसे देखकर आप सीख सकते हैं। तो यहाँ पर इस टाइप से यदि आप इसे रखोगे तो आपके सारे सिग्नल यहाँ पर मिलने लगेंगे।
और बहुत जल्दी सिग्नल मिल जाएंगे, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इसी एंगल पर रखोगे तो टोटल सिग्नल आपके मिलने लगेंगे। तो इस टाइप से दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको बताया किस टाइप से आपको इसे रखना है, किस टाइप से आपको यहाँ पर मिलाना है सिग्नल। तो और दोस्तों यदि आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे आप इंस्टाग्राम आईडी पर कमेंट कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है sanjeevscientistknowledge। जैसे कि मैं हमेशा आपको कहता रहता हूं, अगर मैं यहां पर जो यूट्यूब कमेंट करते हो वहां पर मैं जवाब नहीं दे पाता तो आप मुझे इंस्टाग्राम आईडी पर फॉलो कर सकते हो, वहां पर मुझे मैसेज कीजिए, मुझे स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं या फिर कोई समस्या आ रही है उसका फ़ोटो भी भेज सकते हैं। फ़ोटो सेंड करके मैं उसका आपको सॉल्यूशन दूंगा, साथ में लाइव बताऊंगा, उसके लिए आपके लिए वीडियो भी बनाऊंगा कि आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, इसका सॉल्यूशन किस टाइप से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं सभी लोगों से यहाँ पर कहता रहता हूँ, जो भी प्रॉब्लम आती है, किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम आए, किसी भी चैनल से संबंधित हो या फिर dd free dish से संबंधित हो, चैनल नहीं मिल रहा है, सिग्नल नहीं मिल रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे आप कमेंट जरूर कीजिए, हमेशा मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाता रहूँगा। और दोस्तों आपको बता दें कि यदि और भी कोई भी अन्य टॉपिक आपको चाहिए, मतलब और भी अन्य टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो आप तब भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं आपको उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना के लाऊं और प्रत्येक टॉपिक को आपको मैं कवर कर सकूं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपके लिए हमेशा वीडियो लाता रहता हूँ। I hope कि दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। ऐसी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे आने वाली सब वीडियो सीधे आप तक पहुंच सकें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।